हेलो अब्रेवन आज के इस फीडियो में हम वो बात करने वाले हैं हैं बैले इनस बान्ट थियोरी में आज अज छ यह लेक्चर क्वादनेशन कंपाउंड का लास्ट लेक्चर है हमने अभी तक सारे parts coordination compound के cover कर लिए हैं जो आपके boots में आ रहे हैं हमने इसके पिछले 6 lectures cover कर चुके हैं और ये सातवा लेक्षर है और इसमें हम आज बची तो theories जिनको आज हम cover करेंगे which is balance pond theory and crystal field theory आप लोग बार बार comment कर रहे थे कि सर इन दो theories में बहुत ज्यादा problems है तो आज इन दोन theories को हम आप पर cover करेंगे और इस chapter को finish करेंगे तो आए स्टार्ट करते हैं हमारा ये lecture कि सबसे पहले आप सभी लोगों का हमारे इस YouTube चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है अगर आप पहली बार हमारे इस YouTube चैनल को देख रहे हैं या अगर आपने अभी तक इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल मत भूलें और पहला आइकन को भी जरूर हिट करें जिससे कि आपको notification सबसे पहले मिलेगी हमारे इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलें और अपने दोस्तों को सेर्थ जरूर करिए इसके बारे में अपने दोस्तों को अपने फ्रेंड्स को अपने छोटे भाई-बैनों को जरूर बताईए जिससे कि वो लोग भी हमारे इस चैनल के साथ चुड़ पाएं मैं आपको वहाँ पर उसका एंसर जरूर दोगा ठीक है कुछ बच्चे के कमेंट करके पूछ रहे हैं कि सब इसके बाद कौन सा चाप्टर आप स्टार्ट करेंगे तो इसके बाद मैं और गैनिक के चाप्टर स्टार्ट करूँगा और वो मैं पार्ट बाइस नहीं एक आप लोगों के लिए अप्लोट करूंगा तो वो ज्यादा अच्छा रहेगा आप लोगों के लिए ठीक है तो क्योंकि इस समय रिवीजन का टाइम है आप लोग जद्दे ज्यादा सज्यादा टाइम आप रिवीजन पर देजिए इस वज़े से मैं लॉंग वीडियो ना मैंने आपको बताया था कि जो सॉल्ट होते हैं ये दो टाइप के होते हैं मैंने आपको पढ़ाया था पहला ही लेक्चर अगर आपको याद हो तो आपको पता होगा कि सॉल्ट मैंने बताया थे कि दो टाइप के होते हैं एक सॉल्ट होता है सिंपल सॉल्ट एक को बोलते है simple salt और दूसरा होता है mixed salt ठीक है अगर हम इसको further classified करें तो ये हो जाता है double salt और ये हो जाता है coordination compound ठीक है coordinate तो ये यहाँ पर हमें पढ़ना है जो पहले हम लोगों ने पढ़ा था वो है simple वाला ठीक है ना simple salt के बारे में हमने balance bond theory को पढ़ा है लेकिन अभी यहाँ पर हमको coordinate के बारे में पढ़ना है यानि coordination compound में हमको balance bond theory पढ़ना है ठीक है तो चलिए start करते है दीखे balance bond theory क्या कहती है सबसे पहले यहाँ पर हमको एक covalent bond का formation करना है किस bond का covalent bond का formation करना है covalent bond form कैसे होता है electrons के sharing से जब electrons share करते हैं electron की sharing होती है तो bond का formation होता है जैसे hydrogen और chlorine अगर इसमें bond बनना है तो यहाँ पर इसका एक electron और दूसरा यह electron इन दूनों में जब sharing होगी जैसे hydrogen यहाँ से sharing करा और chlorine ने इस तरफ से sharing करी ठीक है तो यह जब sharing हो गई है तो यहाँ से electrons का sharing होने के बाद bond का formation होगा ठीक है लेकिन यह जो sharing हो रही है यह देखिए यहाँ पर overlap हो रहा है ठीक है तो जो covalent bond है sharing का मतलब overlapping ठीक है overlapping orbitals में overlapping हो रही है लेकिन यह चीज़ तो यहाँ पर clear होगी कि जब covalent bond form होता है वो overlapping के through overlapping के द्वारा बनता है orbitals में ठीक है लेकिन एक और चीज़ है वो है hybridization hybridization क्या है overlapping से पहले जब overlapping हो रही है उससे पहले इनका intermixing कराना जरूरी होता है hybridization कहता है कि before overlapping intermixing of orbitals occurs यानि उनका intermixing कराना जरूरी है overlapping से पहले यही है आपकी balance bond theory balance bond theory क्या कहता है कि जब आपने orbitals में covalent bond बनाने हैं तो आपको overlapping करना पड़ेगा लेकिन overlapping से पहले आपको intermixing कराना पड़ेगा यानि intermixing plus overlapping is equal to VBT I hope you understand intermixing plus overlapping is equal to balance bond theory ठीक है अब देखिए hybridization क्या है जैसे मान लो मैंने यहाँ पर आपको लिखा CH4 जैसे मान लो methane का example मैं आपको दूँ अगर तो यहाँ पर देखिए जैसे carbon यह 3 carbon 3 hydrogen नीचे और 1 hydrogen उपर यह यहाँ पर है यहाँ पर अगर हम इसका hybridization देखेंगे तो इसका hybridization होता है SP3 यह SP3 hybridized होता है ठीक है यानि 1 electron S subcell में और 3 P cell में ठीक है तो यह हो जाएगा SP3 hybridization यह आपको चीज़ समझाई होगी पहले intermixing बाद में overlapping यह balance bond theory को याद रखने का सबसे simple तरीका है कि पहले intermixing होगा फिर overlapping होगा ठीक है यह तो in journal चीज़ हमने आपको बताई अब हम देखते हैं कि हमारे जो coordination compound है इसमें overlapping का क्या मतलब है इसमें balance bond theory का क्या मतलब है इसमें आपको पता होगा कि जो हमारा compound होता था उसमें metal और metal को छोड़ करके बाद मा की जो भी है वो ligand होता था ligand का का काम क्या था ligand का काम यह था कि वो metal को electrons यानि lone pair share करता था lone pair share करता था अब जब यहाँ पर lone pair share होगा lone pair इदर transfer होगा तभी यहाँ पर bond का formation होगा यानि यहाँ पर भी पहले intermixing होगी lone pair share करने का मतलब क्या overlapping हो रहा है लेकिन overlapping से पहले electrons overlapping से पहले उनका intermixing होना ज़रूरी है तो balance bond theory आपको समझ में आई कि सबसे पहले overlap और फिर intermixing सबसे पहले intermixing and then overlapping और इसके द्वारा आपका बनेगा coordinate bond ठीक है इसके द्वारा coordinate bond बनेगा अब जैसे कि यहाँ पर देखो so किया गया है यह आपका metal है metal के पास खाली जगह है यानि vacant d orbital है यह क्या है vacant d orbital यह है vacant d orbital ठीक है vacant d orbital है और यहाँ पर यह आपका ligands है, ligands के पास क्या है यह lone pair है अब ligands अपना lone pair कहा share करेगा इस vacant d orbital में ठीक है जब यह d block का element है और d block के पास orbitals खाली रहते है यानि यह जब lone pair वहीं जाएगा जहाँ पर जगे खाली होगे अगर जगे ही नहीं खाली होगे तो वो जाके set कहा होगा ठीक है तो यह हो गया आपका overlapping यानि कि fully filled से यह जाएंगे empty orbital में ठीक है जो lone pairs है वो fully filled से empty orbitals में की तरफ move करेंगे ठीक है अब देखिए legands जो होते हैं वो दो type में classify होते हैं दो type में उनको हम classify करते हैं एक होता है strong filled legands और दूसरा होता है weak filled legands एक होता है strong filled ligands और दूसरा होता है weak field agent strong field agent क्या होता है जिसके पास मान लीजिए strong field agent का मतलब ऐसे समझ लेजिए कि जिसके पास बहुत पैसे हैं और उसके पास से अगर कुछ पैसे कहीं गिर भी गए या किसी को दावन करती है तो इसके उपर कोई खास फरक नहीं पड़ेगा जैसे मान लो किसी के पास एक करोड रुपय है मान लो यहाँ पर इसके पास एक करोड रुपय है और यहाँ पर यह जो दूसरा है इसके पास सर्फ दस जार रुपय है ठीक है इसने अगर किसी को एक हजार रुपए दान कर दिये तो इसके उपर कोई खास फरक नहीं पड़ेगा लेकिन ये अगर किसी को एक हजार रुपए देगा तो सौ बार सुचेगा कि दूं कि ना दूं दे देंगे तो हमारे पास कितने बचेंगे फिर कैसे खर्चा चलेगा तो ये सब चीज़ें यहाँ पर होंगी लेकिन डोनेट दोनों कर सकते हैं लीगेंड का मतलब क्या है इलेक्ट्राउन्स को डोनेट करना ठीक है इलेक्ट्राउन्स को डोनेट करना लेकिन एक ज़्यादा मात्रा में डोनेट कर सकता है यह कम मात्रा में डूनेट कर सकता है तो जो ज़्यादा डूनेट करेगा वो strong field ligand हो जाएगा और जो कम करेगा वो weak field ligand हो जाएगा I hope आपको समझ में आया होगा अब देखिए जो balance bond theory है इसके बारे में कुछ चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई है आये देखते है जो points अभी तक हमने आपको समझाये है वही points आपर लिखे हुई है पहली चीज़ है intermixing of orbitals plus overlapping of orbitals सबसे पहले क्या होगा intermixing होगी orbitals में and then overlapping होगी अब जब intermixing overlapping हो रही होगी overlapping तभी होगी यानि electron share तभी होगा जब किसी के पास जगे खाली होगी lone pair तभी कहीं पर जाएगा जब किसी के पास जगे खाली होगी तो central metal atom provide करता है वो vacancy orbital जहां lone pair जा सके ठीक these vacant orbitals will hybridize hybridize का मतलब intermixing हो रही है यानि mixing हो रही है यहाँ पर अगला these hybrid orbitals of central metal atom will overlap overlap यह क्या दखते हैं overlap करते हैं पहले intermixing हो गई आप overlap हो गया with lone pair of orbitals और वहाँ पर coordinate bond का formation हो जाता है ठीक है यह चीज़ आपको समझा गए होगी आप चाहें तो साथ साथ screenshot पी लेते चल सकते हैं या आपको इसकी PDF आपको description box में मिल जाएगी ठीक है चलिए आगे चलते हैं अब देखिए एक spectrochemical series आती है यह क्या है spectrochemical series क्या है spectrochemical series में हम जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि strong field ligand और weak field ligand तो इसको कैसे पता चलेगा कि कौन strong field ligand है कौन weak field ligand है इसके लिए एक series तयार किया गई जिसको बोलते है spectrochemical series spectrochemical series में जब हम left to right move करते है यह ऐसा नहीं तीन लाइन में लिखे होई है यह मैंने आपको क्योंकि मेरे पास जैगे का मैं इसलिए तीन लाइन में लिख दिया है लेकिन यह पूरी एक ही लाइन में है ठीक है और पूरा इधर से लगा करके और start होता है I minus से और खतम होता है C open ठीक है तो जब हम left to right जाते हैं यानि I से cobalt के तरफ Iodane से cobalt के तरफ जब हम जाते हैं तो इसकी जो strength है वो बढ़ती जाती है सिंपल सा तरीका है मैं आपको बता देता हूँ वो तरीका क्या है इसको मैं पहले हटा देता हूँ अब देखे इसको याद करने का सिंपल सा तरीका मैं आपको बता देता हूँ I से इसको लिखते हैं I बरबादी मैं हिंदी में लिख रहा हूँ हमें पूरी उम्मेद है कि आप सब को समझ आएगा आई बरबादी सनी कल से फरहार फरहार ओ ओ ओ ओ ओ ओक्जलेटो ठीक है ओ ओ ओक्जलेटो इसका नाम भी ओक्जलेटो ही है ओ ओ ओक्जलेटो पानी में नशा ठीक है जब कोई फरार हो जाता तो क्या करते हैं पानी में नशा में आते हैं वाकिया आप समझ दार हैं EDTA एंड आमोनिया EDTA and ammonia EDTA and ammonia IN इन यह हो गया IN IN Canada Canada and Colombo इन and Colombo ठेक है इसको याद करने का तरीका क्या है आई बरबाती सनीकल से फरार O-oxalato, पानी में नसा EDTA, ammonia IN, Canada and Colombo ठेक है जो फरार हुए है वो EDTA and ammonia है जसके एक तरीका है याद करने का अगर आपके पास को इससे अच्छा तरीका है तो Well and Good आप उससे याद करिए याद है तो बहुत अच्छी बात है ठीक है बस एक तरीका होता है जिससे हमारे mind में ये चीज़ें सेट रहें जब कोशन आय तो हमारा कोशन गलत ना होने पाए ठीक है अमोनिया, E-N, Cyanide and Cobalt ठीक है ये Spectrochemical Series है Left to Right जाने पर Left to Right जब हम जाते हैं तो ये strongest होती ही चली जाती है ठीक है ये strongest होता चला जाता है ठीक है चल पर आगे चलते हैं ठीक है एक shortcut भी मैं आपको पता देता हूँ कि strength of ligands में कौन strong और कौन weak होता है ठीक है इसके लिए आपको एक चीज़ याद रखना है Sinox C-N-O-X ठीक है Sinox अगर ligands में donor जो है जो donor atom है अगर वो carbon से start हो रहा है या nitrogen से start हो रहा है अगर donor atom carbon है या nitrogen है अगर donor atom carbon या nitrogen है तो जो ligand है वो strong field ligand है ठीक है लेकिन अगर donor atom oxygen या halogen में से कोई है oxygen या halogen में से कोई है तो वो weak field ligand है अगर donor atom oxygen या halogen में से कोई है तो वो weak field ligand है कोई भी ligand आपके सामने आए तो आप ये देखे सबसे पहले कि क्या वो sinox तो नहीं अगर sinox है तो आप वो यहाँ से देख सकते हैं ठीक है यहां से आप चीजें पता कर सकते हैं लेकिन अगर इसके लावा कोई है तो आप स्पेक्ट्रो केमिकल सिरीज में जा करके वो चीजें आप देख सकते हैं कि वो कैसा element है ठीक है इतनी चीज़ समझ में आई आप चलते हैं आगे आगे देखते हैं देखिए हाइब देखिए हाइब देखिए कोशन जो है आपका सीर नंबर का मतलब क्या है सीर नंबर का मतलब क्या है कोडिनेशन नंबर ठीक है कोडिनेशन नंबर दो टाइम के कोडिनेशन नंबर है आपके सिलैबल में जिससे कोशन आते हैं देखिए जब कोडिनेशन यह geometry लिखी हुई है, जब SP3 hybridization होता है, जो इसका geometry होती है, वो tetrahydral होती है, जब DSP2 होती है, तो square planar होती है, ठीक है, लेकिन जब आपका coordination number 6 होता है, तो यहाँ पर भी दो तरीके की hybridization होती है, SP3D2 या D2 SP3, ठीक है, यह दो तरीके की होती है, लेकिन यहाँ पर geometry सेम ही रहती है, चाहे SP3D2 हो, चाहे D2 SP3 हो, यहाँ पर geometry always octahedral ही रहीगी, ठीक है, यह चीज़ आपको याद रखनी है, अब यह कैसे निकालते हैं, SP3, DSP2, SP3D2 या D2 SP3, यह हम लोग question के थुरू देखते हैं, ठीक है, अभी तक जो मैंने आपको पढ़ाया है, वो चीज़े simple सी चीज़ें हैं, की balance bond theory कैसे करते हैं, सबसे पहले आप intermixing करिए, और फिर इसके बाद overlapping करा दीए, यह है आपका overall balance bond theory, ठीक है, कौन-कौन से bond बन रहे हैं, legands का मैंने आपको बताया कैसे आपको याद करना है, इस spectrochemical series मैंने आपको बता दी, ठीक है, इसके बाद कैसे देखते हैं, इस strength, वो चीज़ मैंने आपको यहाँ पर चीज़ें सिखा दी, ठीक है, अब चलते हैं आगे, देखिए, आप question किस तरीके से आते हैं, question किस तरीके से आते हैं, वो चीज़ आपको देखनी है, देखिए, question में क्या-क्या पूछा जाता है, question में आपसे coordination, अब एक compound देजिये जाएगा आपको, उस compound में भी question भी मैं खराऊंगा, उसमें आपको coordination number निकालना है, hybridization निकालना है, geometry निकालना है, और magnetic behavior निकालना है, इसके लावा आपको उसमें spin भी बतानी हो सकते हैं, कि high spin होगी, low spin होगी, कैसे देखेंगे, high spin, low spin, वो चीज़ें आपको आपके देखेंगे, ठीक है, लेकिन question mainly, इन चार question यह आपके सामने आ सकते हैं, ठीक है, देखिए, पहला example आपके सामने है, super example पहला है, आपको क्या करना है, find, coordination number, hybridization, geometry, magnetic behavior of the compound, इस compound का, इस compound का आपको बताना है, यानि, ni, cn का whole 4 की power minus 2, ठीक है, इसके उपर minus 2, चार लगा होगा है, अब आपको सबसे पहले, coordination number निकालना है, तो coordination number कैसे निकालते हैं, coordination number निकालने के लिए, कितने ligands है, ligand into dentition, ठीक है न, कि मतलब कौन सा है, monodentate है, by dentate है, tridentate है, तो यहाँ पर 4 ligand है, ठीक है, चार है, और यह monodentate है, यानि 1 हो जाएगा, तो इस पर coordination number कितना आ बनेंगे, कितना coordination number उपने ही coordinate 1, यानि अगर यह CN है, अगर CN4 है, तो इसका मतलब जो इसका hybridization होगा, वो या तो SP3 होगा, या DSP2 होगा, ठीक है, या तो SP3 या DSP2 होगा, इनी दो में से कोई एक हो सकता है, तो चलिए, आप यह देखना है, कि कौन सा होगा, वो भी आगे सम जाएंगे, पहले इतना समझ गया, अब देखिए, निकल था यहाँ पर, central metal atom निकल है, निकल का जब हम लोग इसकी geometry लिखते हैं, इसकी जो configuration लिखते हैं, तो वो होगा last में 3D8 and 4S2, इसको भी याद करने का बहुत simple सा तरीका है, यह fourth period का element है, तो last के हमको लिखना है, इस number को, just 28 number को, यह जो atomic number है, इसको आप उल्टा कर दीजी, यह last में होगा 3D and 4S, उल्टा करके लिखते हैं, यह 3D8 and 4S2, आप देखिए, प्लस 2 में है, तो यह 4S गयाब हो जाएगा 3D ही बचेगा सिर्फ, अब आपको क्या करना है, यह जो आपके सामने है, यह हो जाएगा 3D, 3D, यह है 4S और यह है 4P, ठीक है, 3D, 4S, 4P, 3D में 5 orbitals, 4S में 1 और P में 3 orbitals होते हैं, अब इलेक्ट्रॉंस को भरना है, अब यह देखना है कि यह strong field है या weak field है, strong field ligand है या weak field ligand है, याद रखिएगा, अगर strong field ligand होगा, अगर strong field ligand होगा, तो उसमें pairing होगी, पेरिंग होगी, हर हलत में pairing होगी ही, लेकिन अगर strong field ligand नहीं है, weak field ligand है, तो फिर पेरिंग नहीं होगी, इस चीज़ को याद रखिएगा, अगर strong field ligand है, तो पेरिंग होगी, अगर strong field ligand नहीं है, तो पेरिंग नहीं होगी, देखिए, यहाँ पर क्या है, सबसे पहले हैं electrons 1, 8 electron है अब भरना चालू करेंगे, तो जैसे मान लो कैसे भरेंगे, यह चैस देखिए 1, 2, 3 4 और 5, अब 8 electron भरने हैं, 1 2, 3 4, 5 6, 7 8, 8 हो गया अब pairing का मतलब यह जो single electrons हैं, यह pair करेंगे आपस में, यह यहां से यहां चला जाएगा shift हो जाएगा, pairing होगी इंद में यहां पर, ठीक है, यह pair हो गई अभी यहां पर जाकर के, pair हो करके कुछ ऐसा structure बना देंगे ठीक है, कैसा यह कुछ इस तरीके का structure बना देंगे मैं यहां से यह extra drawing अटा देता हूँ 1 second ठीक है, यह चीज़ है मैं यहां से हटा दे रहा हूँ, जिससे के आपको आसानी से समझा पाए ठीक है, अब देखिए अब यहां पर यह हो जाएगा आपका 4, 3D, 4S and 4P ठीक है, अब देखिए हमें 4 electron भरने से सबसे पहले आपको यहां दोगा coordination number इसका 4 आया था, ठीक है अब hybridization की बारी है, देखिए हमको electron सब 4 भरने है, तो पहला तो यहां से ही भरा जाएगा, जिक है तो कोई खाली थोड़ेंगा नहीं, यहां से electron भरेंगे, ठीक है, तो यहां से 1D का use होगा, चार भरने हैं, तो चार कॉलम यूज होगे, एक कॉलम, दूसरा कॉलम, तीसरा और चौथा कॉलम, यह चार यूज होगे चार orbitals, ठीक है, कॉलम का मतलब orbitals, यह यहां पर 1D का, 1S का और 2P के use होगे, ठीक है, तो hybridization, देखी क्या बनगे, 1D का, 1S का, और 2P के, यहांनी DSP2 hybridization होगे, अब आप मुझे बताइए, कि DSP2 जब hybridization होती है, तो geometry क्या होती है, square planer, very good, आप लोगोंने जरूर कमेंट में लिखा होगा, square planer होती है, अब magnetic behavior कैसे देखते हैं, देखिए, अगर सारे के सारे electrons, pairing करें, यानि अगर सारे electrons ने pairing कर ली आपस, यानि सभी paired हैं, तो होगा diamagnetic, और अगर एक भी unpaired होआ, तो वो होगा paramagnetic, अगर एक भी unpaired होआ, तो वो होगा paramagnetic, तो यहांपर आप देखिए, pairing के बाद सारे electrons paired हैं कोई भी unpaired तो बचा नहीं इसका मतलब ये dia magnetic होगा कैसा होगा? dia magnetic होगा ठीक है? और एक बात और यातर खिएगा कि अगर dia magnetic हुआ अगर dia magnetic हुआ तो जो spin होगी वो low होगी ठीक है ना? जो spin होगी वो low होगी तो यहाँ पर अगर कोई आप से spin पूछे तो वो कैसी होगी? low spin होगी ठीक है? यह चीज़ आप रखिएगा अब यहाँ पर जो d orbital है यह कौन सा orbital यूज हुआ है? inner orbital यूज हुआ है या outer orbital यूज हुआ है? inner orbital यूज हुआ है चलिए अब आगे चलते हैं एक question पूरा हो गया अब यहाँ पर देखिए dsp2 जैसा कि मैंने आपको बताया था वही चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है magnetic, diamagnetic होगा और इस सब्सक्रूक्चर आपके सामने होगा square planar geometry होगी next question देखिए next question क्या है यहाँ पर आपको coordination number बताना है इस compound का coordination number hybridization, geometry, magnetic behavior यह सारी सीज़ें आपको यहाँ पर बतानी है तो देखिए यहाँ पर coordination number इसका 6 होगा 6 ligand है 6 ligand है coordination number यानि monodentate है यह तो coordination number क्या हो जाएगा 6 हो जाएगा जब इसका आप configuration लिखेंगे तो इसका last में आएगा 3D, 6, 4 is 2 plus 2 में है तो 4 is 2 गयब हो जाएगा बचेगा 3D ठीक है आप geometry देखेंगे तो geometry देखने के लिए पहली चीज़ तो यह सारे pairing करेंगे क्योंकि यह strong fluid ligand है तो इसमें जब हम भरेंगे तो देखें कैसे भर जाएगा यह हो जाएगा 1 यह हो जाएगा 1 2, 3, 4, 5 और यहाँ पर यह 6 6 electron भरने थे 6 electron भर गए अब क्या करेंगे यह pair करेंगे जब यह pairing करेंगे तो यह वाला electron इधर shift होगा यह वाला electron इधर shift हो जाएगा तो कुछ इस तरीके से बना देंगे ठीक है अब हमें total 6 electron भरने है जब total 6 electron भरने है तो वो कहां से भरे जाएगे यहां से भर जाएगे तो बीच में जाएगे तो खाली छोड़ी नहीं जा सकती तो पहला यहाँ पर भरा जाएगा दूसरा यहाँ तीसरा यहाँ चौथा यहाँ पांचवा यहाँ और छठा यहाँ क्योंकि टोटल 6 electron भरने है 6 point भरने है 6 orbitals की feeling करनी है तो यहां हो जाएगा 2D के use होगे 1S का use होगा और 3P के use होगे तो hybridization क्या हो जाएगी D2SP3 समझ पाएगा आप लोग कि कैसे इसको करना है तो यह हो जाएगा आपका D2SP3 यानि octahedral geometry होगी कैसी होगी? octahedral geometry होगी और आप बताएगे कि क्या कोई भी electrons unpaired है? नहीं है इसका मतलब यह जो magnetic behavior होगा वो कैसा होगा? diamagnetic होगा बहुत simple से question आते हैं अगर आप ध्यान से करेंगे तो आपको सारे के सारे question easy हो जाएगे सारे question easily solve हो जाएगे अब देखें यहां कर next question है nico4 ठीक है? nico4 अब यहां पर आपको बताना है कि क्या होगा? यहां पर coordination number इसका कितना आएगा? 4 mono-oriented है यह हो जाएगा 4 coordination number आएगा इसका 4 अब hybridization 2 ही हो सकती है या तो sp3 या d2 sp3 या dsp2 sorry dsp2 हो सकती है ठीक है? अब इसी के coordinate geometry होगी और जैसे इसमें feeling होगी उसी तरीके से यहां पर orbitals भरे जाएगे अब देखें यहां पर 1 d का यहां पर 3 d 4 s and 4 p अगर हम इसका configuration लिखेंगे तो 3 d 8 and 4 s 2 हो जाएगा तो देखिए 8 electron's आपको भरने हैं तो क्या करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8 ठीक है? और 2 electron's आपको s में भरने हैं यह इस तरीके से ठीक है? अब क्या होगा? यह जो एक unpaired, दो unpaired electron देख रहे हैं आपको इन दोनों को pair कर दीजिए दोनों को pair करने का आज कुछ ऐसा structure दीखेगा अब इस orbital को खाली तो छोड़ेंगे ने यह पूरी pairing को उठा करके यहाँ पर shift कर देगे ठीक है? तो आपका orbital पूरी तरीके से filled हो जाएगा, full filled हो जाएगा आप यहाँ पर यह वाला orbital खाली रहे गया और तीन यह वाले orbital खाली रहे गया P वाले, ठीक है? coordination number 4 electron भरना है, orbital देखिए 4 orbital लोड़िये, कौन-कौन से 4 orbital होंगे एक orbital यह 1s का और 3p के, यानि hybridization क्या हो गया? sp3, sp3 के hybridization sp3, geometric कौन से हो गई आपकी? अब यह तक कोई भी आपको पैरा नहीं मिला है सारे के सारे डाया, magnetic है ठीक है, अगर डाया है तो spin कैसी होगी? low spin होगी, ठीक है? low spin complex होगा, देखिए वही चीज़ जो मैंने आपको बताई tetrahedral यहाँ पर geometry होगी tetrahedral geometry है कैसा आपकी hybridization, sp3 hybridization है चार bond बनाने है, आपको चार coordination number 4 था इस तरीके से आपका यह S के खाली हों, B के orbitals खाली है ठीक है? चीज़ समझ में आ गई आपको questions कैसे करने है, समझ में आ गए अब वही चीज़ जो मैं आपको बता रहा था कि extra type of questions कैसे हो सकते हैं वह आपसे फूश सकते हैं कि inner orbital complex है या outer orbital complex है low spin complex है या high spin complex है तो low spin, high spin को ऐसे याद रखिएगा कि अगर dia magnetic है तो low spin complex होगा अगर high spin complex है यानि अगर paramagnetic होगा तो वह high spin complex होगा जितने ज़्यादा unpaired electrical honors होंगे वो उतना ही ज़्यादा high spin complex होगा, जितने ज्यादा unpaired electron होगे, उतने ज्यादा high spin complex होगा, जितना pairing करेगा, उतने ज्यादा low spin complex होगे ठीक है, inner orbital का मतलब है कि अगर अंदर वाले orbitals अंदर वाले d orbitals का use होगा अगर अंदर वाले d orbitals use होगे, तो वो होगा inner d orbital और अगर बाहर वाला d orbital use होगा तो वह होगा outer d orbital ठीक है एक question के तरू इसको भी समझ लेते हैं देखिए जैसे एक question है आपके सामने cof6-3 इसका coordination number होगा 6 ठीक है क्योंगे 6 into 1 is equals to 6 ठीक है coordination number 6 होता है hybridization दो हो सकती है या तो sp3 d2 या d2 sp3 ठीक है आप वह हम देख लेंगे अभी क्यों कौन सी होगी आप देखें यहाँ पर cobalt को अगर देखेंगे electronic configuration तो यह होता है 3d7 4s2 और यह प्लस 3 state में होगा ठीक है न तो यह हो जाएगा 3d6 3d6 यानि और यह weak field agent है pairing नहीं करेगा ठीक है तो यहाँ पर हो जाएगा 3d4s4p and 4d क्योंकि 6 electron भरने तो यहाँ तो जब आप electron भरेंगे 6 इसमें 3d में तो यह जाएगा 1,2,3,4,5 और 6 यह 6 हो गए अब हमको 6 और भरने तो यानि 1,2,3,4,d वाला भी सामिल करना पड़ेगा 5 और 6 अब देखें है hybridization क्या हो गई s1s का 3pk और 2dk यानि sp3d2 hybridization क्या हो गई sp3d2 तो यहाँ पर geometry क्या होगी octahedral और magnetic behavior क्या होगा paramagnetic होगा क्यों होगा paramagnetic बताइए paramagnetic इसलिए यह unpaired electron है और अगर unpaired electron है अगर paramagnetic है तो spin high होगी या low होगी high spin होगी तो कि जितने जादा unpaired electron होगे spin उतनी ही high होगी और आप मुझे बताइए कि यहाँ पर अंदर वाले d orbital का use क्या गया है या बाहर वाले d orbital का use क्या गया है बाहर वाले d orbital का use क्या गया है यानि outer orbital complex है यह अगर कोई doubt है तो please comment में mention करिए मैं जरूर आपके doubt को clear करोगा ठीक है तो यहाँ पर जो मैंने बताया outer orbital complex और high spin complex ठीक है चीज़ें समझ में आ गई तो यह चीज़ें यहाँ पर overall थी अच्छा एक कोशन टाइप को कोशन और होता है magnetic moment में किस टाइप को कोशन आता है आप से number of unpaired electrons जैसे आपको यह दिया जाएगा कोई भी complex दे दिया गया उसमें आप number of unpaired electrons पहले निकाल लेंगे जिस तरीके से आप अभी filling करें उसमें वहां से ही आप देख पाएंगे किसमें unpaired electron कितने हैं अगर दो unpaired electron है तो number of unpaired electrons की जगे एन की जगे 2 रखेंगे 2 यहां रखेंगे और plus 2 और overall आप निकाल देंगे ठीक है एक सब्सक्राइब ठीक है यह यहां पर आप इसको solve कर सकते हैं इस तरीके से चलिए इस पर based भी कुछ questions कर लेते हैं एन का मतलब होता है number of unpaired electrons ठीक है जैसे पहला question है आपके सामने यह जो भी अभी आपने पहला question किया था भाई है NIE CO4 अब यहां पर जब आप NIE का hybridization दिखते हो 3D8 and 4S2 तो यहां पर जब आप filling करेंगे तो यह इस तरीके कुछ आपको दिखाई पड़ेगा कैसे filling करते हैं वो हमने आपको आगे सिखाती है कोई भी unpaid electron है क्या नहीं है अगर unpaid electron नहीं है तो N is equal to 0 हो जाएगा जो फार्मूला था under root N bracket N plus 2 वाला तो यहां पर आप N की value put करोगे तो overall answer क्या जाएगा 0 यानि जो number of unpaid electron है magnetic moment है वो क्या आएगा 0 ठीक है तो जो फार्मूला है आपका उसी फार्मूले पर value put करेंगे N bracket N plus 2 ठीक है तो यह हो जाएगा N की जगे आ जाएगा 4 bracket 4 plus 2 is equal to 6 तो यह हो जाएगा 4 into 6 root में यह हो जाएगा root 24 ठीक है जो आपका answer भी इधर mentioned है it is root 24 ठीक है इसका answer यह हो जाएगा ठीक है तो अभी तक जो ची सब्सक्राइब के रिगार्डिंग तो आप प्लीज कमेंट में मेंशन कर दीजेगा मैं आपके उस डाउट को तुरंत क्लियर करने की पूरी कोसिस करता है ठीक है अभी तक छे टाइप के question balance bond theory से आ सकते हैं वो मैंने सारे questions आपको बता दी है ठीक है हो सकता है आपसे comparison का question भ क्रिस्टल फिल्ट थियोरी existing में क्यों आई पहला question वो इसलिए आई क्योंकि balance bond theory कुछ चीजों के answer नहीं दे पाई थी यानि balance balance bond theory clear नहीं कर पाई जिससे crystal field theory existing में आई ठीक है आईए देखते हैं बहुत लोगों का doubt है crystal field theory और आप पूरा देखेंगे तो कोई doubt नहीं बचेगा आज ठीक है एक एक doubt को ढूट ढूट के हम लोग solve करेंगे क्या-क्या नहीं explain कर पाया it could not explain why pairing occurs in strong field ligand यानि strong field ligand वाले क्यों pair कर रहे हैं यह इसका answer इसके पास नहीं था और weak field वाले क्यों नहीं करना है इसका answer इसका answer पास नहीं था अगला it could not explain color of compound यानि compounds color कर रहे हैं इसकी क्यों ऐसा कर रहे हैं वो इसके पास कोई explanation नहीं था spectrochemical series का जो आपने order लगाया है यह किस basis पर लगाया है क्यों यह order है वो उसका भी इनके पास कोई explanation नहीं था तो यह drawbacks है जो लोग boards के बच्चे हैं वो यहाँ पर drawbacks of balance bond theory से question आता है उसमें आपको एक 3 point ज़रूद mention करते हैं ठीक है चलिए आगे चलते हैं अब देखिए crystal field theory क्या है crystal field theory? crystal field theory कहती है कि हम ionic bond बनाते हैं ionic bond बनाएंगे कहां बनाएंगे ionic bond? metal और ligand के बीच में metal और ligand के बीच में जो bond होगा वो ionic होगा क्यों? क्योंकि ligand के पास होते है lone pair इसके पास negative charge होता है metal के पास होता है positive charge ठीक है? metal के पास positive charge होता है तो इस वज़े से ये एक दूसरे के साथ ionic bond बनाते हैं क्योंकि ये दूने के उपर ions present हैं और ions एक दूसरे को attract करते हैं जिस वज़े से ये magnetic, जिस वज़े से ये ionic bond का formation करते हैं it says, balance bond theory says metal has as positive charge, metal के पास positive charge होता है and ligand as negative charge both considers bond between metal and ligands is ionic ठीक है ना ligand और metal के बीच में ionic bond का formation होता है ठीक है आपको चीज़ समझ में आ गई होगी तो हम आगे बढ़ते हैं आगे देखिए यह बहुत simple simple सी चीज़े है जल्दी जल्दी से समझ लीजिए तो हम लोग मेन टॉपिक को ज़्यादा टाइम दे पाएंगे ठीक है ligand approaches central metal atom due to attraction of attraction between opposite charges ठीक है अब देखिए एक के पास plus sign है एक के पास negative charge है तो यह opposite charge हो गए आप अपोजी चार्ज एक बुसरे को करता है attract करता है एक बुसरे को attract करता है यानि CFT कॉम simple भासा में कहें तो इनमें electrostatic attraction होता है ठीक है electrostatic attraction होता है यानि opposite charges है तो एक बुसरे को attract करेंगे ठीक है आपने पढ़ा होगा जब आप लुग dipole बगेरा पढ़ते हो electrostatic physics में ठीक है तो वहाँ पर आपने पढ़ा होगा electrostatic interaction ठीक है अब देखें यहाँ पर CFT considers electrostatic interaction between legands and negative charge and central metal attachment is as positive charge ठीक है next is splitting crystal field splitting अब splitting का मतलब क्या है splitting का मतलब होता है टूट जाना बिखर जाना splitting का मतलब होता है बिखर जाना अब यहाँ पर कैसे splitting होती है यहाँ पर तो एक के पास positive charge यहाँ पर निगेटिव चार्ट repulsion के थूँ यहाँ पर होता है repulsion कैसे होता है जैसे यहाँ पर लिखाया है when legand approaches central metal atom legands lone pair balance electrons are central metal atom यानि कि इसका मतलब यह है कि जो metal होता है और legand होता है इनके बीच में repulsion होता है surrounding में पर तो कुछ electrons होते है और जो इसकी orbit का outer orbit में जो electron होता है उस electron और lone pair के electrons के बीच में यानि उसके negative charge और lone pair के negative charge के बीच में repulsion होता है और वो repulsion इतना ज़्यादा होता है कि वो इतना ज़्यादा होता है कि वहाँ पर splitting हो जाती है ठीक है, orbitals तूट जाते हैं, वही लिखाया है यहाँ पर, कि it is repulsion is huge, so splitting of orbitals happens क्यों होता है splitting, यह चीज आपको समझ में आई, अगर समझ में आई, तो जरूर लिखें नीचे comment में, मुझे जरूर बताईएगा कि आपको splitting समझ में आयागा ठीक है, अब देखें यहाँ पर, आपके सामने में बताता हूँ, d orbitals जो होते हैं, d orbitals यह 5 होते हैं, ठीक है, d orbitals 5 होते हैं, according to balance bond theory, all the 5 orbitals of d element, यानि 5 orbitals are of same energy, same energy होती है सभी की, इसी लिए इसको degenerating orbitals भी बोलते हैं, ठीक है, इसी वज़े से इसको degenerating orbitals भी बोलते हैं, अब यह 5 orbitals हैं इसको याद कैसे करते हैं, सबसे बड़ा कठें समस्या तो यही है कि इसको याद कैसे करते हैं, बिना यह नाम याद किये, आपको बहुत problem होगी, क्योंकि अगर यह नाम याद नहीं होंगे नीचे वाले, तो आपको समस्या हो सकती है, तो इसको याद करने का इस simple सा तरीका मैंने आपके लिए लाया है देखिए पांचों है और पांचों में D common है तो सब्सक्राइब लिख दीजिए D, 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 D and D अब याद कैसे करना है आप देखिए सबसे पहले X, X के बाद Y, Y के बाद Z फिर इदर Z के बाद X स्क्राइब और अब यहाँ पर Y नहीं Z स्क्राइब बस यहीं पर याद रखना है आपको अब आपको क्या करना है आप X के बाद बताईए क्या आता है Y आता है Y के बाद क्या आता है Z आता है और Z के बाद A नहीं X आएगा ठीक है, Z के बार X आएगा, और Y square है, X square है, यहाँ पर X के बाद आएगा Y square, देखिए, याद करने का बहुत simple तरीका है, इससे simple तरीका कोई नहीं हो सकता, इसको याद करने का, ठीक है, दो बार बनाएंगे, अपने आप याद हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर यह होता है Degenerating Orbital का मतलब क्या है, मैंने आपको याद करने का बहुत simple तरीका बताया है, इससे simple तरीका नहीं हो सकता, When all orbitals are on same energy level, it is called Degenerating Orbital, ठीक है, जब सभी के पास same energy होते हैं, तो उसे क्या बोलते हैं, Degenerating Orbital, बोलते हैं, अब देखें, यहाँ पर जो first three orbitals हैं, यानि Dxy, Dyz और Dxz, ठीक है, Dyz and Dzx, यह जो तीन होते हैं, यह between the axes होते हैं, यह lie करते हैं, between the axes, और बचे, दो यह जो हैं, यह on the axes लाई करते हैं, यह कैसे होते हैं, अगली ही slide में मैं आपको बता रहा हूँ, यह आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है, इसके बिना काम नहीं चलेगा, अब देखें, लोगs present between the axes, अब देखें, यहाँ पर क्या है, दो axes present हैं, यह देखें, यह यह देखें, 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 प्रेजूश प्रेजें हैं इस वजह ऐसे ये विट्वीन अंत क्या होगा अब समय गाता है चैजर्दा रूप ऍयूंज़ के ओपर प्रेजेंट होते हैं तो इस वजह वायं और यह वाले between the axis ठीक है इतनी चीज़ समझ में आगे crystal field theory की अब आगे चलते हैं अब देखिए crystal field theory में splitting जो हो रही है वो उसको कैसे याद रखते हैं अब देखिए यहाँ पर octahedral और tetrahedral का case बनता है octahedral और tetrahedral क्या होता है octahedral tetrahedral में मैं आपको बताता हूँ देखिए यह पाच orbitals थे हमारे पास splitting होके तीन अलग दो अलग हो गए अब देखिए जहाँ पर यह जो तीन है यह देखिए यह तीन और यह दो ठीक है जो दो होते हैं यह दो वाले यह on the axis है यह on the axis और जो यह है यह between the axis है between the axis ठीक है अब एक में देखिए यह वाले उपर है यानि on the axis वाले उपर है between the axis वाले नीचे हैं यहाँ पर between the axis वाले उपर है on the axis वाले नीचे हैं यह क्या तरीका है इसको कैसे याद रखते हैं यह simple चीज है जब octahedral होता है case जब octahedral का होगा octahedral तो on the axis वाले जो orbitals हैं वो उपर होते हैं on the axis वाले उपर होते हैं दिखेंगे तरीका बहुत सिम्पल जब axis on the octahedral का होगा octahedral में क्या आता है o on the axis start होता है o अरे यह तो कमाली हो गया simple से trick हो गई octahedral में o आता है on the axis में o आता है यानि octahedral को जब solve करेंगे तो on the axis वाले उपर और between the axis वाले नीचे जस्ट इसका पोजिट कर दीजिए tetrahedral का case हो जाएगा tetrahedral में क्या होगा between the axis वाले उपर और on the axis वाले नीचे याद हो गया ना बहुत simple तरीका है इससे simplest तरीका नहीं हो सकता चीज़ों को समझने का थीके थोड़ा सा दिमाग लगाए चीज़ें आसान हो जाएंगे आपके लिए यह जो चीज़ें कटफ लगती है तो चीज़ें आपके लिए आसान हो जाएंगे देखिए octahedral octahedral में क्या है on the axis वाले उपर और between the axis वाले नीचे on the axis वाले उपर और between the axis वाले नीचे अब on the axis में कौन था last katu last katu में क्या था dx square y square और dz square ठीक है यह ही देखो यहाँ पर dx square y square d z square अब इसके बाद यहाँ पर क्या था dx y dyz और dzx यह 3 थे these between the axis वाले चीजें समझ में आ गई बहुत आसान आसान चीजें हैं आप लोग बस दिमाग ठोड़ा सा खोल करके बैठेगे चीजें बहुत आसान हो जाएंगे अच्छा टेट्राइडल का नहीं दिया है कोई बात नहीं आगे हम लोग इसको डील कर लेंगे अब देखिए यह जो चीजे है तो यहाँ पर दो अक्षर ही है अब यह जी और टीटू जी क्या है इसको समझने के दरूरत नहीं बस आप याद कर लेजिए इसको एक ऐसी चीज है जो मैं आप से कह रहा हूं याद कर लेजिए इसको डीप में जाना आपके लिए ठीक नहीं है क्योंकि यह बहुत अपर और लेवील की चीजें है इस वहरी से मैं आपको बताना नहीं चाहता तके तो अगर दो औरबिटल है तो तो यह बहुत अब यहाँ पर दिकींचर धीन अ मिक्षर और यह तो नो विटन टीन अकृशर कर थीन डर और आप देखिए, यह तो मैंने आपको बता दिया कि कैसे आपको इनको याद रखना है, चलिए, आप आगे देखते हैं, अब देखिए, यहाँ पर अगर दो और्बिटल हैं, देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, जो ऊपर वाला है, जो और्बिटल ऊपर होगा, उसके लिए positive और जो नीचे है इसके लिए negative ठीक है जो ऊपर है उसके लिए positive sign जो नीचे है इसके लिए negative sign अब आप क्या करिए दोनों के upon में 5 लिखते जिए इधर भी 5 और इधर भी 5 हो गया अब जहां भी orbital 2 होंगे जहां भी orbital 2 होंगे वहां पर लिखा जाएगा 3 3, orbital अगर 2 तो energy जो होगी वह 3 by 5 होगी, plus minus बात की बात है ठेके अगर orbital 2 तो energy जो होगी वह 3 by 5 होगी लेकिन अगर orbital 3 है तो यहां पर energy 2 by 5 होगी अगर 3 बारे orbital उपर है यानि अगर case octahedral का है तो उपर होगा 3 by 5 प्लस का और नीचे होगा minus 2 by 5 और overall जो होगा, वो 3DQ ही होगा overall जो होगा, वो 3DQ ही होगा overall आप कह सकते हैं, चाहे octahidal के इस हो, चाहे tetrahidal के इस हो overall जो energy होगी, वो 3DQ के बराबर ही होगी DQ का मतलब क्या होता है, differential of quanta या जब आप engineering करने हैं, आगे higher class में जाते हैं ये चीज़ आप समझ गए होगे, कि ये DQ क्या है, ठीक है आप octahidal का case होगा, tetrahidal का case देख लेते हैं, simple इसका opposite कर दीज़े tetrahidal का case आजएगा, देखे tetrahidal में क्या किया, अब tetrahidal में क्या होगा between the axis वाले, उपर चले गए, between the axis वाले उपर और on the axis वाले नीचे, अब देखे, मैंने आपको तरीका बताया था, क्या करना है उपर वाले के लिए, plus, नीचे वाले के लिए, minus, हो गया वाईचीज upon में दोनों के 5 है, यहां भी 5 है, यहां भी 5 है, आप देखे, 3 orbital है तो यहां पर 2, 2 orbital हैं, तो यहां पर 3, हो गया, simple तरीका, याद करने का, और overall energy 10DQ हो जाएगा ठीक है, अगर आपको problem हो रही है, कहीं पर कोई doubt हो रहा है, मैं थोड़ा सा fast पढ़ा रहा हूँ आपको अगर doubt हो रहा है, तो आप फिर से rewind करके देख सकते हैं, वीडियो को एक बार पूरा देख लीजिए, उतके बार फिर से एक बार देख लीजिए, ठीक है एक बार slow, एक बार normal speed में देख लीजिए, एक बार x2 करके देख लीजिए, ठीक है, इन्टू 2 करके देख लीजिए, यानि speed तेज करके देख लीजिए, जिससे कि जब आप दो बार उन्हीं ही चीजों को देखेंगे, तो आपको जल्दी समझा जाएगा, आप देखें एक 6 और एक उपर 7, ठीक है, अब आपको कैसे इसको solve करना है, मैं solve करके दिखा रहा हूँ, देखें, सबसे पहले यहाँ पर नीचे कितने electrons है, नीचे है 6, ठीक है, और energy कितनी है, minus 2 by 5, तो यह जाएगा minus 2 by 5, ठीक है, plus, plus का sign लगाएंगे, उपर कितने electrons है, 1, और कितनी है energy, 3 3 by 5, ठीक है, अब solve करेंगे, तो कितना जाएगा, हो जाएगा, minus का 12 by 5, और यह हो जाएगा, plus का 3 by 5, अब इसको overall जब solve करेंगे, तो हो जाएगा, minus का 9 by 5, यह answer आपका हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया, इस तरीके से question को solve करते हैं, सबसे पहले इसमें fill करेंगे, और fill आप चलते हैं, एक question और है आपके सामने, आप देखिए, यह question आप लोग भी solve करिए, ठीक है, pause कर दीजे, वीडियो को, और solve करने की कोसिस करिए, ठीक है, कैसे आएगा answer यहाँ पर, सबसे पहले इदर से start करेंगे, यह हो गया, दो, ठीक है, दो नीचे दिया है, energy कितनी है, minus कि 3 by 5, ठीक है, और plus, यहाँ पर उपर कितने है, 3, और energy कितनी है, 2 by 5, मेरे according कि यह 0 आना चाहिए, क्योंकि इधर भी minus 6 by 5 हो जाएगा, दो, प्लस 6 by 5, तो overall एक कट के, यह आ जाएगा, कितना, 0, यह answer क्या आ जाएगा, 0 answer हो जाएगा, अब चलते हैं, आगे, ठीक है, कोशन है, write D7 configuration in octahedral complex, for strong field, SFL is present and WFL is present, यानि एक बार हमको pairing करानी है, एक बार pairing नहीं करानी है, यह कोशन आया हुआ है, आपके bolts में सायद, या कहीं न कहीं कोशन आया हुआ है, तो जैसे आपकी slide में mention है, ठीक है, तब देखिए, strong field ligand में क्या करना है, पेरिंग करानी है, अभी अभी हम यह question करके आ रहे है, अभी अभी justice का question हमने solve किया है, सबसे पहला वाला question, यह strong field ligand का है, weak field ligand वाला question देख लेता है, यह वाला question solve कर लेता है, यहाँ पर कैसे करना है इसको, यहाँ पर यह क्या है, यह overall कितने 7 electrons फिल करना है, देखिए, 2, 2, 4, 5, 6, 7, 7 electrons है, आ और नीचे कितना होगा, minus का 2 by 5 होगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं नीचे देखिए, कितने इलिक्राउंस है, 5 है, ok, 5 और into minus 2 by 5, plus 2 into 3 by 5, हो गया, overall कितना हैगा, यह minus का 10 by 5, और इधर हो जाएगा, plus का 6 by 5, यानि, minus का 4 by 5 answer आजाएगा, ठीक है, इन ही question को आप 2-3 बार करि अब देखिए, कुछ चीज़ें और भी हैं इसमें, कौन-कौन से factors, crystal field splitting energy को effect करते हैं, अब देखिए, अगर कुछ चीज़ें तो ऐसी हैं, कुछ चीज़ें ऐसी होगी, जो आपको देख करके ही, आप answer निकाल सकते हैं, यानि, यह एक तरीके की, short cuts मैं आपको बता रहा हू यहाँ पर, ठीक है, गौर से, ध्यान से सुन लेजिए, पहला, जब हम उपर से नीचे की तरफ जाते हैं, groups में, यानि, when we go down the group, the crystal field energy increases, जैसे हम 3D, 4D, 5D से नीचे जाते जाते हैं, वैसे वैसे energy increase होती जाती है, पहला point, दूसरा point, पहला point यह हो गया, दूसरा point क्या कहता ह दूसरा point क्या कहता है, कि when crystal field energy of octahedral, and crystal field energy of tetrahedral, अगर इन दोनों का case आजाए, तो octahedral में energy जादा होती है, tetrahedral में कम होती है, short cuts हैं, note करते चालिए हैं इन सब को, ठीक है, अब देखिए आगे, third case, third case का कहता है, कि crystal field splitting energy is directly proportional to oxidation number of central metal atom, यानि कि crystal field energy, अगर सारी cases same है, सारी चीज़ें सेम हैं, और oxidation number में difference आ रहा है, तो वो oxidation number पर depend करेगा, जिसका oxidation number ज्याधा, उसकी SFC, यानि crystal field splitting energy ज्यादा, ठीक है, अब अगला चीज, अगर strong field ligand है, तो energy ज्यादा होगी, और weak field ligand है, तो energy कम होगी, अगर दोने में compare करा दिया जाए, strong field ligand, weak field ligand में, तो आप strong field ligand को ज्यादा, उसकी energy होगी, और weak field ligand की कम होगी, example आपके सामने दिया है, fourth, ये चार से जाओगे, तो energy increase होगी, जो energy है, वो oxidation number पर depend करती है, अगर strong field ligand होगा, तो energy ज्यादा होगी, energy increase करेगी, और अगर WFL होगा, तो energy decrease होगी, fourth point is, octahedral में energy ज्यादा होती है, और tetrahedral में energy कम होती है, ये चार points है, आगे एक color काखे, color of complex, color of complex, अगर compound में unpaired electrons हुए, अगर compound में unpaired electrons हुए, यानि अगर compound paramagnetic हुआ, तो वो color so करेगा, hundred percent so करेगा, ठीक है, अगर इस में unpaired electrons हुए, तो वो color so करेगा, ठीक है, अब भूता गया है, कैसे color से होता है unpaired electrons nature से energy को absorb करता है और absorb करके excite हो जाता है यह जैसे electrons है इसमें nature से energy को absorb किया और excite होकर के चला गया इस वाली oxidation इस वाली orbital में ठेक है energy absorb किया, excite हो गया और यहाँ पर चला गया लेकिन यह energy इसकी permanent तो है नहीं यह जब यहाँ जाएगा तो unstable रहेगा stable तो रहेगा नहीं कि एक time तक ही तो यहाँ रह सकता energy खतर पुरण अपने फिर नीचा आ जाएगा यानि जैसे मानलो आपको किसने पैसे दे दिए बहुत सारे, अब आपको जब पैसे दे दिए तो आप कहा जाएगे दोड़ते दोड़ते mall चले गए अब लेकिन एक limited amount में ही तो पैसा है पैसा खतम आप घर आगे तो यही चीज़ है mall में आप क्या है unstable है तो यही चीज़ यहाँ पर है जब आप यहाँ पर है इसको पैसा मिल गया तो यह यहाँ पर अब दीर दीरे energy खतम होगी और यह फिर से वापस आजाएगा ठीक है energy अपनी पुरानी state में यह वापस आजाएगा और आते टाइम energy को release करेगा क्योंकि आप जानते है energy cannot be created neither be created nor be destroyed ठीक है यह चीज़ है अब यहाँ पर energy ऐसे energy absorb होई excite हो गया अब देखिए क्या लिखा है coordination compound exhibit colors because of dd transition dd transition क्यों यहाँ भी d orbital है और यहाँ भी d orbital है d orbital से d orbital में jump कर रहा है इस वजह से इसको क्या बोलते है dd transition next is अब देखिए यहाँ से energy absorb करी ऊपर चला गया energy release करी नीचे आ गया ठीक है अब देखिए आगे जो चीज़ मैंने आपको बताई वही चीज़ यहाँ पर लिखिए है when light from visible ranges falls on unpaired electrons then that unpaired electrons gets excited and jumps to high energy level but electrons in excited state is not stable उपर जाएगा तो stable नहीं होगा so it comes down ground state and release energy ठीक है energy को release करता है लेकिन वो पूरी energy release नहीं करता है अब आप एक बात याद रखिएगा जब वो नीचे से उपर जाता है तो उसके पास ज्यादा energy होते है लेकिन जब वो उपर से नीचे आता है तो उसके पास इस comparison में energy थोड़ी सी कम होती है क्योंकि कुछ energy यहां पर भी खत्म हो जाती है ठीक है इसलिए जब वो नीचे आता है तो आपने contrasting color को represent करता है यानि complementary color सो करता है ठीक है आप complementary color कौन कौन से होते हैं इसके लिए एक simple trick है simple trick क्या है विवग्योर आपको याद होगा ठीक है विवग्योर याद है बस अगर ये याद है तो आ आपको क्या करना है एक plus का sign बनाना है और एक इस तरीके से या किसी भी तरीके से आपको ये ऐसा structure बना लेना है ठीक है और आप विवग्योर लिखिए sequence में चल करें कहीं से भी start करके कहीं पर भी कतम करिए अब जैसे यहां पर मैंने विवग्योर लिखना start किया देखिए व बी, जी, वाई, ओ, आर, यह सब एक दूसरे का कॉंप्लिमेंटरी कलर है, जो एरो के सामने आमने साम लिखे हैं, यह एक दूसरे का कॉंप्लिमेंटरी कलर है, वाइलेट का कॉंप्लिमेंटरी है यलो, ब्लू का कॉंप्लिमेंटरी है और ग्रीन का कॉंप्लिमेंटरी है अब देखिए इस पर questions कैसे आता है simple से question कराता हूं यह question आपका IIT में आया हुआ है ठीक है देखिए if a complex shows blue green sorry if a complex shows blue green color then which color has been absorbed during excitement of unpaired lipons in DD transition कौन सा color यह absorb करेंगे आप देखिए आपको पता होना चाहिए blue green अगर है यह देखिए blue और green अगर है इसके complementary क्या होगा red और orange blue green अगर है तो red orange इसका complementary color होगा red orange is this complementary color अब आपको अगर तरीका पता है तो चीज़ें आपके लिए बहुत आसान हो जाएंगी ठीक है अब color के questions आपको कैसे solve करने है DD transition से charge transfer से और सजान स्कूल से DD transition आपने देख लिया DD transition D1 से D9 तक लगता है यानि unpaired electrons अगर है तो यहाँपर DD transition होगा लेकिन अगर मान लो unpaired electrons नहीं है तो भी क्या वो color transfer करेंगे तो वो कैसे solve करते है ठीक है अब जैसे अगली slide पर चलते है अगली slide में देखें क्या है DD transition है अगर किसी के पास unpaired electrons ही ना हो तब क्या होगा तो वहाँपर charge transfer के through electrons color so होगा और आपके लिए खुसी की बात यह है कि D0 और D10 यहीं सिर्फ ऐसे होता है जिनमें unpaired electrons नहीं होता और ऐसा case सिर्फ आपकी जो slab cells में सिर्फ तीन ही है सिर्फ तीन है ऐसे जिनमें जो orbital होता है वो D0 होता है ठीक है यही तीन है जो charge transfer के through to color so करते हैं ठीक है अब हम आगे चलते हैं आगे देखिए charge transfer occurs between the oxygen and MN यानि ligands to central metal atom charge transfer कैसे होगा between यह वाला oxygen और यह वाला MN के बीच में ठीक है चलिए लास्ट कुछ example जैसे आप इसमें देख सकते हैं which of the following compound will be colored अब यहाँ पर कुछ तो ऐसे होगे जिनमें जो सारे paired होंगे तो उनमें color so ही नहीं करेगा ठीक है और कुछ unpaired होंगे उनमें color so करेगा जैसे मैं कुछ एक example आपको बता देता हूं जिसे c o ns3 का whole 6 plus 3 अब इसमें आप देखिए plus 6 में होगा अब यहाँ पर देखिए 3d6 last हुआ था याणि 6 electron भरने थे और ns3 एक strong field ligand है याणि pairing होगी तो यहाँ पर सारे paired electrons हैं और जिब सारे paired हैं इसका मतलब यह color so करेगे यह colored होगा ठीक है यह colored होगा sorry colored नहीं होगा no color क्योंकि सारे paired हैं और color होने के लिए कैसा चाहिए unpaired थे ठीक है तो यह not colored next is cof6 अब यह वाला तो एक weak field ligand है और यहाँ पर 6 electrons हैं तो यह unpaired होगी सबसे पहले 1 2 3 4 5 और यहाँ पर 6 अब यह सारे इतने unpaired electrons है यान यह colored होगा ठीक है यह कैसा होगा colored होगा ठीक है यह कैसा होगा colored होगा ठीक है no pairing है इसका मतलब color so करेगा next is आप देखिए यहाँ पर कि calculate the cfc's in the complexes cfc's इसका cols3 का whole 6 कि power plus 3 इसमें आप cfc's इसको निकालना है आप देखिए यह इसका तरीका simple है आप लोग unpaired electrons देखिए कितने हैं pair unpaired और उसमें octahidal tetrahidal देखिए octahidal tetrahidal के according आप उसमें cfc निकाल सकते हैं इस तरीके से आप उसको solve करेंगे ठीक है बहुत simple से तरीके हैं मैंने आपको तरीका भी बताया आपको solve करना है आप देखिए यह जो चीजें मैंने आपको चार अभी ट्रिक्स बताई थी उससे solve हो जाएगा यह इसमें देखिए ligand same है ligand same है और यहाँ पर यह आपके जो periods हैं जो आपके यानि groups हैं वो यहाँ पर अलग-अलग है यह एक फोर्थ का है एक 3D का है 4D का है 5D का है तो आपको पता है जैसे जैसे आप उपर से नीचे जाएंगे यह यहाँ पर इनकी energy जो है increase होती जाएगी तो यहाँ पर सबसे पहले आएगा third, second, first ठीक है यह देखिए यह question होगे अगली बार एक question और है इसमें हम क्या करेंगे central metal item को सेम रखेंगे और ligand change करतेंगे आप क्या होगा central metal item सेम है सभी में CR है chromium लेकिन ligand सेम है आपको कहां जाना पड़ेगा आपको जाने जाना पड़ेगा spectrum chemical series में spectrum chemical series में आपको जाना पड़ेगा CSC में ठीक है तो उसके according क्या होगा सबसे पहले आएगा fourth ठीक है सबसे पहले fourth finite सबस्यादा strong होता है फिर उसके बाद आएगा आपका ammonia फिर उसके बाद आएगा water and water के बाद आएगा chlorine ठीक है यह आपका simple सा तरीका है इसको निकालने का ठीक है अब देखिए दो last slide हम दोग इसकी कर रहा है finally हमारा chapter finished हो गया है बस इस slide के बाद stability of coordination compound stability कैसे चेक करते हैं अगर ligand same हो central metal atom change हो और ligand same हो तब stability कैसे देखते हैं stability को देखते हैं central metal atom के उपर charge ठीक है यह central metal atom का size अगर stability होती है वो charge है directly proportional होती है central metal atom के और size के inversely proportional होती है same case अगर central metal atom को same करते हैं और ligand को अलग करते हैं तो यही same charge charge of ligands देखेंगे और size of ligands देखेंगे ठीक है यह आपका simple से तरीका था so एक बहुत बड़े chapter important chapter को आज हमने finish किया है so thank you very much अगर आपने अभी इतना देखा है तो इसके लिए thank you so much आप लोग वाकई में एक select होने वाले student है top करने वाले student है ठीक है तो यहां पर आप लोग subscribe जरूर कर लीजे लोगों को जरूर बताईए bell icon को hit कर दीजे वीडियो को like करना बिल्कुल और comment तो यार जरूर कीजिए क्नी मेहनत आप लोगों के लिए की जाती है slides तयार की जाती है यहां पर एक एक डेट घंटे के lectures आपके लिए होते हैं तो आप जरूर कमेंट करके बताईए कि कैसा लगा आपको और अपने दोस्तों तक और ऐसे लोगों को तक